बिजनस में ग्रोथ करना है, बिजनस में सेल्स का वॉल्यूम बढ़ाना है, पेर पार्ट बनाते हैं जो किसी मशीन में फिट होता है, तो वो भी B2B इंडस्ट्री में भी सैल आउट होता है, आज बहुत सारे बिजनस ओनर नेटवर्किंग करते हैं, चेमबर अफ कमवर्स, चेमबर अफ इंडस्ट्री, चेमबर अफ इंपोर्ट, एक्सपोर्ट की मेंबर्शिप लेके, दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है दॉक्टर अमित पाईश्वरी, मैं CEO and Founder Director हूँ, Metas Overseas Limited Company का, और आप लोग जानते हैं कि हमारी कमपनी, स्टेलने स्टील मडूलो केचिन के म एक्सपोर्ट करते हैं, और आज पूरे भारत वर्ष में हमारे फैंचाइजी और डिलशिप शोरूम है, किसी भी बिजनस को अगर एक्सपेंशन तक लेकर जाना है, बिजनस में ग्रोथ करना है, बिजनस में सेल्स का वॉल्यूम बढ़ाना है, तो उसके लिए जरूरत है नंबर ऑफ क्लाइन्स आपके बढ़ने चाहिए, मतलब सेल्स का वॉल्यूम बढ़ना चाहिए, टर्नोवर बढ़ने चाहिए, लेकिन वो के वल तभी संभव है, जब आपके पास लार्ज नंबर ऑफ लीड्स होंगी, और किसी भी बिजनस में लीड्स लाने के लिए आपक तर लेको की पिखल टास्क हो जाता है, अगर हमें यही नहीं पता है कि मार्केटिंग करनी किस तरह से हैं, तो ध्यान रखिएगा किसी भी बिजनस में मार्केटिंग करने के लिए अलग-अलग मैथट Stevens के लिए हमें अपनाने चाहिए, इस बात को समझने से पहले आपको य में आता है business के लगलग modules होते हैं यह depends करता है कि कौन से business module होगा और मार्केटिंग कैसे की जाएगी तो देखते हैं कौन कौन से business module है सबसे पहला है B2B business with business मतलब ऐसा business आप करते हैं जहांपर आपका product कोई end user नहीं ले रहा कोई ऐसी इंडस्ट्री को ऐसी ओर्गनाइशन को ऐसी फर्म ले रही है जो उससे कुछ और प्रोड़क्ट डेवलेप करती है यह आपने किसी बनाए हुए प्रोड़क्ट के पार्ट के रूप में आपके प्रोड़क्ट का इस्तेमाल करती है तो वह सारी इंडस्ट्री बी-टू-बी ह फिट होता है तो वो भी B2B इंडस्ट्री में भी sell out होता है दूसरा हो गया B2C business with client कई सारे business ऐसे होते हैं जहां पर आपकी deal direct customer से होती है direct client से होती है उसको बोलते है B2C आपका जो end user है वही उसका मतलब जिसको आपने sell out किया है product वही उसका इस्तिमाल करेगा तीसरा होता है B B2G business with government आपको ऐसा product बनाते हैं जिसकी supply आपको government tender के थुरू सरकार को करनी होती है तो उसको बोलते है B2G और B2E business on e-commerce के थुरू मतलब आप किसी भी business को किसी भी model पर कर सकते हैं पर depend करता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके product इस तरह की है कि सिर्फ आप e-commerce के माधियम से ब D2C and D2C similar होता है लगबग लेकिन D2C वे direct customer को यह आप approach करते हैं बीच में कोई mediator नहीं होता direct customer के पास आपका product जाता है तो सबसे पहले यह समझ लो कि आपके business का model कौन सा है और कौन से model के हिसाब से कौन से marketing होनी है वो मैं आपको बताने वाला हूं एक comment करके मुझे आप ज समझ जाएं कि आपके business का model क्या है तो आपको decide करना है कि marketing traditional हो या marketing modern हो दोनों method पर हम बात करने वाले हैं तो पहले बात करते है traditional marketing की traditional marketing का सबसे पहला जो method है वो बहुत ज़रा tried and tested method है और वो क्या है networking या relationship building आज बहुत सारे business owner networking करते है networking के लिए different platform होते है social platform के थूरू भी networking ह होती है business platform के जरी भी होती है एक दूसरे मिलकर भी होती है business organizations में जाकर भी Chamber of Commerce Chamber of industry Chamber of import export की membership लेके वहां भी लोग अपना network बनाते हैं दूसरा printing advertisement और direct mail डारेक्ट मेल भी अलगतर रहा हो गया printing advertisement में क्या है कि आपने leaflet brochure visiting cards और आपकी company के catalogs यह छपवाए है और इनका distribution करते है और भी बहुत सारे methods traditional marketing के जैसे आप newspaper advertisement कर रहे है magazines advertisement कर रहे हैं कहीं भी poster pamphlets आप लगा रहे हैं तो printing advertisements के जरीए भी number of leads को acquire किया सकता है और right follow-up के जरीए sales में convert कर सकते हैं इसके अलाबा traditional marketing में trade shows and exhibition में participation करके भी आप बहुत सारी leads generate कर सकते हैं इसके अलाबा cold calling and door-to-door sales cold calling का मतलब क्या है कि आपने किसी भी company का किसी भी organization का या किसी भी directory के थ्रूप कोई data ले लिया है अब उस data पर आप particular logo से बात कर रहे हैं आप देखिए आपको call आते हैं कि सर क्या आपको credit card के requirement है क्या सर आपको car loan के requirement है क्या आपको एपनी गाड़ी बेचना चाहते हैं क्या बहुत सरा data आपके पास है उस तरह के चीजों को इस्तिमाल करने वाले लोगों का और आपने वहां पर call करके business मांगना शुरू कर दिया है इसके रावा डोटूडोल से भी होती है आज बहुत सारी company sales and marketing executives रखती हैं उनका काम है उसकी marketing भी करना और sales भी करना वह घर-घर जा कि और उसका blast किया उससे क्या होगा कि बहुत सारे लोगों के पास कॉल इकठी पहुंचेगी जो इंट्रस्टीड लोगों के आप से बात करेंगा आपके पास भी आती होगी आप मुझे comment box में लिखकर बताओ आज के समया पर आपके पास किस तरह के आई-वियर कॉल आती है कि असारी कॉल क्रेडिट कार्ट से समझ आती हैं लोन से समझ आती हैं या और किसी प्रोड़क की भी कॉल आपके पास आती है comment box में लिखकर बताओ इसके बाद हम बात करते हैं modern sales strategy की कौन-कौन से तरीके है modern method में जिससे आप बहुत सारी sales के volume को बढ़ाने के लिए लीड ज बता है जब आप टीवी पे कोई प्रोग्राम कोई शो कोई मूवी देख रहे होते हैं और क्या करते हैं आप रिमोट से तुरंट चैनल चेंज करते हैं इसलिए आज का जो मेठाड है ना modern method है कहता है कि content marketing की जाए content marketing का मतलब हो गया उस product से संबंदित information उस industry से संबंदित information उस product के features and benefits के बारे में information कोई ऐसा content जिसके जरीए आपका product promote होता हो उस तरह की marketing की जाए social media marketing का trend तो आप जानते हैं और आज आप चो वीडियो देख रहे हैं यह भी social media platform के जरीए देख रहे हैं तो social media marketing में क्या हो गया Facebook LinkedIn है Instagram है और YouTube है और Google AdWords है और बहुत सारे से तरीके जिसके जरीए आप social media के जरीए direct खुद भी promote कर सकते हैं paid campaign भी चला सकते हैं और influencers को hire करके उनके थूरू marketing करवा सकते हैं उसके अलावा email marketing आज बहुत सारे email का data आसानी से मिल जाता है डेटा बाइकर क्या bulk mail कर सकते हैं जैसे पहले एक समय था ना Instagram पर जैसी कोई उस एड़ पर क्लिक करेगा उसका पैसा आपके अकाउंट से कट जाएगा जो भी amount आपने एक तरह से गूगल एड़ वर्ड में या Facebook campaign में कहीं भी आपने इन्वेस्ट की है तो पेपर क्लिक यह अच्छा option है जहां पर आप बहुत अच्छी sales का volume generate कर सकते है लीड generate कर सकते हैं convert उनको कर सकते हैं इसके लावा e-commerce और online sale के जरीए भी अब ज़रूरी नहीं कि आप अपना खुद का e-commerce platform बनाए आज बहुत सारी e-commerce platform पहले से बने हुए ज़रूरत है तो केवल अपने product को उन e-commerce platform पर लिस्ट करने की जैसे Amazon Flipkart है ऐसे बहुत सारे platform है आप मुझे comment करके बताएं कि आप कौन-कौन से platform के बारे में जानते हैं या कौन-कौन से platform के जरीए अपने product को sell out कर सकते हैं online sales के जरीए भी कर सकते हैं अब online sales और e-commerce में होड़ा differentiation है e-commerce में क्या होगा है जहां पर e-commerce website के जरीए आप sell out कर रहे हैं लेकिन online sales का मतलब क्या है कि आपने online sales promotion करके बिना e-commerce platform के direct sales करना शुरू कर दिया जैसे facebook और instagram के थूँ आज बहुत सारे लोग direct sales करते हैं कि भी ठीक advertisement दिखाया information share की और वहां से लोगों को invite किया कि अगर आप interested है तो हमारे shop पर आए या हमारे store पर आए या आप हमें online payment करें हम आपको direct courier करके आपका product आपके यहां भेज देंगे तो यह वो तरीके हैं जि बिजिन से संबंदित कोई भी informative वीडियो मिशता हूं उसके लिए चैनल को अभी subscribe कर ले क्योंकि यहां पर हम लेका राते हैं latest business की information और वो strategies जिससे आप अपने business को next level ले जा सकते हैं स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्टर अमित मैश्वरी आपके सुनरे वविश्य की काम करता हूं जय हिंद जय भारत